इस वीडियो में हम डिसकुस करने जा रहे हैं मेरी पुरी टेक्निकल एंडिकेटर के बारे में जैसे कि आपको पता है यह मेरी पुरी टेक्निकल एंडिकेटर के सीरीज चल रही है जिसा मैं आपको सारे इंडिकेटर जो में यूज करता हूँ और जो इंडिकेटर यूसफुल है उन सबको डिसकस करने वाला हूँ तो यह इस सीरीज की फोर्थ वीडियो है जो है मैंने पहले आरेसाई और आरेसाई डाइवर्जिंस के उपर दो वीडियो बना चुका हूँ अब आरे है मेरी मेरी मेसडी के उपर वीडियो इसके बाद भी बाकि इंडिकेटर के वीडियो आने वाली है तो बहुत यूसफुल सीरीज है यह और बहुत नौलेजबल सीरीज है मैं आपको पूरा यकिन दिलाता हूँ कि अगर आप में पूरी सीरीज देख ली तो आपक कोई वीडियो देखने की जरुत नहीं पड़ेगी इंडिकेटर के रिगाड़ी बहुत ओसम सीरीज होने वाली है और बहुत डीपली और बहुत अच्छे से बैक्टेस्ट करके आपको वीडियो में सारे इंडिकेटर पढ़ाने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं तो है लोजिक लगता है वो मैं आपको नहीं बताने वाला क्योंकि वो किसी काम कभी नहीं होता है आप हर चीज के लिए फॉर्मुलर लगाएंगे लोजिक लगाएंगे वो किसी काम बने नहीं है मैं आपको यह बताऊंगा इसका काम क्या होता है इसके कितने यूजिस होते हैं यह MACD indicator आकर work कैसे करता है मैं सब चीज़ बताने वाला हूँ लेकिन यह कैसे बनता है, क्यों बना है यह चीजों का आपको कुछ लेना देना नहीं है यह खाली आपको mind को divert करेंगी और MACD indicator कैसे बना है हमको क्या करना है भाई इससे कैसे बना है हमको बस यह करना है कि आखिर इसका use क्या है हम सको कैसे use करेंगे आखिर किस किस time पर हम इसको use करेंगे आखिर यह use क्यों करते हैं हम इसको तो इस चीज़ से हमारा लेना देना है तो मैं यह चीज़ें पूरी discuss करने वाला हूँ इस वीडियो में तो ज्यादा वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है अगर आपको पूरा अच्छे से वीडियो देखने का time है तब ही वीडियो देखना या तो आप इस वीडियो को बाद में देख सकते हो क्योंकि बहुत important वीडियो है एक flow में समझो के तो आपको अच्छे से वीडियो समझ मा जाएगी और इससे पहले यह हलकी हलकी जो MACD indicator होता है वो हलका हलका मैच करता है RSI indicator से तो RSI की वीडियो और RSI divergence की वीडियो भी एक पर जरूर देख लेना क्योंकि उससे ही हलका फुलका मैच करता है और MACD indicator भी तो हम डिसकस करते हैं MACD के uses क्या होते है सबसे पहले तो हम MACD indicator हम कहा में लेगा MACD आप यह FX करके एक indicators है strategies का column है उसमें आप जा सकते हैं तो उसमें आप सर्च करेंगे MACD सर्च करेंगे तो आपको favorites में या bulletins में आएगा MACD line है blue valley line और इसमें इक histogram होता है मैं आपको बता हूँगा क्यों क्या uses का MACD line blue valley line है आप इसको देख सकते हैं अभी मैं इसको थोड़ा सा इसकी thickness को बढ़ा देता हूँ indicator लग जाएगा अब आपको इसमें दिख रहा हूँ कि थोड़े यहाँ पर आपको दिख रहा हूँ कि एक bars type का है histograms type का है है और वो histograms हैं और दो lines सारी है blue valley line है मेरी MACD line और orange valley line है मेरी signal line तो अब इसी का use क्या होता है जैसे कि आपको देख रहा हूँगा जब भी signal line और MACD line middle line यह जैसे कि आपको पता होगा zero वाला लेवल जो है वो है मेरा mid line तो mid line के उपर अगर यह signal line और MACD line होती है तो हमारा histogram जो होता है वो उपर के साड़ बनता है इसका मतलब हमारा अभी market में bullishness है और एक बात होगा यह है lagging indicator lagging मतलब को मैंने पहले बता रहा है lagging indicators मतलब जो price के react होने के बाद अपना reaction करते है कि मानलो जब candle बन जाएगी उसके बाद हमारा MACD line बनेगी क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि pivot points होगा CPR होगा है वो है leading indicators को उनको पहले से बताते हैं कि price में यहाँ पर support है यहाँ पर resistance है लेकिन यह ऐसा नहीं बताएगा यह price के होने के बाद react करेगा तो यह lagging indicator है जो इसका सबसे बड़ा demerit है और साथ में यह है trend indicator वैस्चे तो यह कहने को trend indicator यह trend बताता है कि bullish trend चल रहा है या लेकिन आपको इसको एक momentum indicator की तरवी ले सकते हो कि जो आरसाई है momentum बताता है कि bullish में हमारी कितनी strength है आप उसकी तरवी इसको यूज कर सकते हो जैसे कि मैं आपको seriously बताऊंगा मैं मैं इसको trend प्लस momentum के लिए ही यूज करता हूं लेकिन बहुत से लोग traders को सिर्फ trend बताने के लिए करते हैं कि हाँ यह bullish trend चल ला है हाँ यह bearish trend चल ला है तो आपको बताऊंगा मैं किस तरीके से use करता हूं तो सबसे पहले हम देखते है mcd indicator के बारे में तो mcd indicator में आपको blue वाली लाइन जैसे का आपको बता है मैंने आपको बता ही mcd लाइन है और जो orange वाली लाइन है वो है मेरी signal लाइन यह जो charts है वो histogram टाइप के है histogram आप कह सकते हो इसको bar type के दिख रहे हैं आपको और इसमें अगर signal plus mcd line अगर middle line से उपर है तो इसका मतलब हमारे charts जो bar बन indicator का सबसे पहला यूज इसका बताता हूं पहला यूज इसका है कि यह हमको बताएगा कि जब भी आप देखोगे जब जो macd line है वो signal line को उपर से नीचे को cross कर रही है यह देखो यहां से उपर से नीचे को cross किया है तो यहां से हमको देखने को मिल सकता है bearish trend जैसे कि आपने यहीं पर हम उसको correct लेते हैं यहां पर हमारा देखिए important resonance बन रहा है मैं आपको हर indicator बताता हूं आरसा ही बता रहा है मैं हमें सब price action के साथ ही indicator को use करता हूं मैं purely indicator के base पर trading नहीं करता हूं और कर भी नहीं सकता क्यों कि बहुत ज़्यादा losses हो सकते हैं आपको okay indicators सिर्फ help करते इंडिकेटर्स आपको यह नहीं पताते कि भाई यहां ट्रेड ले लो यहां आप sell कर सकते हो indicators पर आपको help करेंगे तो मैं अभी भी कह रहा हूं कि आप इसको help के तौर पर ले सकते हैं जरूरी नहीं कि आप इसको trade के लिए purely indicator के basis पर आपको trade इसमें नहीं करनी है तो जैसे इसके लिए support बनके तो support का break वा break होने के बाद हमको अच्छा खासा इसमें down move देखने को मिला है और जब तक फिर यहां पर देखिए आप यहां से देखोगे तो signal line एक सबसे important support plus resistance है MECD के लिए जैसे कि मैं आपको बताया था RSI में 40 का level बहुत important support होता है और 60 का level बहुत important resistance ह होता है वह करता है बहुत important support plus resistance अगाम तो यहां पर देखिए आपने हमको यहां से सिगनल मिला कि हमको यहां से bearish trend शुरू होने वाला है तो यहां पर हमने पहले entry ले ली MECD ने हमको बताया कि हां entry हम ले सकता है MECD bearish बना है उसके बाद signal line पर हमको important support दिखता है तो यह वा information मिल जाए कि हां यहां से bearish trend चालू हो सकता है तो यह होता है पहला uses का तो मैं आपको और backtest करके दिखता हूं क्योंकि मैं एक बार backtest में नहीं मानता हूं मैं कम से कम 2-3 बार इसको करके देखूँगा बहुत जगए आपको देखोगे कहां पर हमको एक अच्छा दिख सकता क्रोस किया है तो हम यहारा level mark करते हैं यह वाला हमारा level है यह अच्छा level भी है तो यह हमने level किया यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर एक अच्छा खासा breakout हुआ था लेकिन वह सस्टेइन नहीं कर पाए अच्छे बेक्टाउन के बाद यहां पर रिडाइस क्लिक गया है सबसे पहले आप यहां पार देखो कि अच्छा अच्छा अच्छ मेंग हम यह यह देखते हैं तो प्राइज में हमको अप मूब देखने को मिला है आपर उपर से कड करती है तो हम्को मिलता है एल सिगनल और nine Indian THE राइनल को नीचे से ओपर UK शुवा थाहने ढोला है वह स्टाहि общем weekend ब्लिश ट्रेंड कंटिनू देखने को मिला है तो ऐसे काम करता है मेस्टी इंडिकर्टर तो यह इसका सर्फ पहरा यूज था इसके और बाखी यूज़े से हैं मैं आपको सारे बताने वाला हूं तो यह आपको यह बताएगा इसमें लाइन का बस यही यूज़ है कि आपको यह बताएगी कि यहाँ पर हमको बुलिश सिगनल मिल रहा है या सेल सिगनल मिल रहा है या बाई सिगनल मिल रहा है अगर मेस्टी लाइन उसको उपर से क्रॉस करती है सिगनल लाइन को तो हमको मिलता है सिगनल और मेस्टी लाइन नीचे से उपर को क्रॉस करती है तो हमको म तो MECD का जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टाडिंग होता है कि आपने अगर RSI की वीडियो नहीं देखिये तो वह भी जरूर देखना क्योंकि बहुत मैच करता ही RSI इंडिकेटर से तो अब जो इसका दूसरा यूज है वो है जैसे कि आपको पता है RSI में बहुत सारे सिग्नल्स होते हैं जैसे 60 40 60 के उपर अगर प्राइस चले जाता है तो इसका मतला हमारा आगया है एक ओवरबॉर्ड जून और अकर 40 20 के नीचे अगर RSI चले जाता है तो इसका मतला हमारा आगया है एक ओवर सोल जून तो सेम यही का का लेवल और यह ले लिए मैंने माइनस 40 का लेवल तो मैंने दोनों लेवल चूज कर लिया है जैसे कि आपको देखोगे यहां पर जब भी 60 का लेवल है यह इंपोर्टेंस रेस्टेंस का काम करेगा MACD के लिए तो आप देख सकते हैं आप मैं आपको बूरा इसको बेक्ट जोन में गया है मारकेट तो में हमारा और में तो यहां पर हमको अच्छा सा एक पाल देखने को मिल सकता है तो यहीरी पर से देखिया MACD में हमको फॉल साब तो ऐसे करके ही हमारा काम करता है यह वाला अब मैं अच्छे से आपको इसको बैक्टेस्ट करके दिखाऊंगा तो हम इस strategy को जो oversold और overbought की strategy है में सीडी के हम उसको एक पर अच्छे से यूज़ करूँगा मैं purely M.A.C.D. के basis पर कोई trade नहीं लेने वाला हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर बहुत अच्छे overbought reason है market चले गया है अगर आप यहां पर से शुरू कर सकता है यह वाले reason से और यहां पर तक हमारा सीधे है overbought reason तो पूरा M.A.C.D. पूरा एक overbought reason में trade कर रहा है तो हम इसमें हमको मिलेंगे multiple confirmations अब वो कैसे मिलेंगे बहुत important topic है अब आपको इसको ध्यान से सुनना तो यहां पर अगर आप देखोगे तो हमको एक अच्छा खासा एक दिख रहा है एक support level support या resistance करेंगे बहुत एरिया के लिए supporter काम कर रहा है और बहुत एरिया के लिए resistance काम कर रहा है तो वह एक बहुत important zone है यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको दिख रहा है कि M.A.C.D. line ने signal line को cross किया है उपर से नीचे को बहुत बहुत कोसिस किया कि दुबारा नीचे से उपर क्रॉस करें लेकिन उपर से नीचे को क्रॉस किया है तो हमको इसमें मिला है एक cell signal मिला है हमको इसमें और अगर आप ध्यान से M.A.C.D. को भी दिखोगे तो वह है 60 के level के उपर 114 के level इसका मतलब extreme overbought reason है तो बहुत overbought reason है इसके उपर हम यहाँ पर अच्छे अगर हमको देखें कितने बाप breakout करने को करी है और एक head and sold up pattern बनाके नीचे fall करने की कोसिस कर रहा है तो बहुत बार इसने breakout करने कोसिस करी है लेकिन यहाँ पर से यह breakout नहीं कर पा रहा है इस्टे न time आ रहा है और वहीं पर हमको एक breakdown देखने को मिलता है और देखने को मिल गया है कम से कम हमको 500-600 points का downfall देखने को मिल गया है और confirmation हमको मिली है MACD से बहुत अच्छी वाली यहाँ पर हमको पैसा से MACD का multiple confirmation से यहाँ पर हमको signal मिल गया है कि आप हाँ sell कर सकते हों MACD ने various signal दिया है उसका MACD बहुत ज़्यादा overbought reason में है इसका मतलब हाँ second confirmation हमारी हो गई है कि हाँ overbought reason में है हम अच्छे कासे sell इसमें कर सकते हैं third entry confirmation हमारी यह है कि हाँ head and sustain नहीं कर पा रहा है breakout के बाद price और head and shoulder pattern बनाके नीचे को fall हो रहा है तो तीसी confirmation भी हमारी मिल गई और चैसे ही हमारा यहाँ पर breakdown plus retest होता है तो हमारा एक और confirmation हमको मिलती है वो मिलती है important support level का break तो यह support level है zero का level उसके नीचे अगर price जाता है तो अच्छे कासे हमारे support level को break करके नीचे जाता है तो हमको four multiple confirmations मिली है इसमें bearish घोचने के लिए तो अराम से bearish enter होके इसमें trail ले सकते हैं तो ऐसे काम करता है हमारा macd indicator तो यह ऐसे काम करता है हमारा overbought और over soon soon तो ऐसे करके हम macd में काम करता है macd बहुत multiple confirmations का indicator है आप single confirmations नहीं ले सकते हो तो बहुत सारी confirmations आपको एक साथ मिलती है macd में तो मैं आपको पहले का और दिखाता हूँ एक और बेक्रेस करके इसको दिखाता हूँ तो यह वाला जोन आप देखिए यहाँ पर अगर हमको दिख रहा है कि यहाँ पर market खुला है एक बहुत अच्छे और बौट रिजन औ और बौट रिजन और market open हुआ है यहाँ पर हमको macd से signal मिल गया है कि हाँ आप बेरिस सिगनल मिल गया है कि आप sell कर सकते हो यहाँ पर sell हम कर सकते हैं एक अच्छा खासा हम support रिजन मनाएंगे यह बना हमारा support रिजन जैसे ही support रिजन का break हुआ यहाँ पर आप देखोगे यह साइड होता है तो इसका मतलब यहाँ पर बेरिस का ट्रेंड चल ला है तो बेरिस ट्रेंड में आ गया था macd बहुत रिजन में भी था हमको बेरिस सिगनल भी मिला हमको अच्छा खासा support का breakdown भी मिला तो हम किस बात के रुके हैं हम बहुत अच्छी है वर हमको trade बन सकती है त तो यहाँ पर देखे कितना अच्छा हमको मिल चुका है download तो मैं दुबारा repeat कर देता हूँ कि इसमें भी हमको multiple confirmations कैसे मिली है यहाँ पर देखे पहली confirmation हमारी क्या है कि हमको macd line बता रही है कि हाँ बेरिस एंटर हो सकते हो और second confirmation हमारी क्या है macd line है 156 पे इसका मतलब extreme overboard zone मे है macd line बता रही है कि हाँ बेरिस हो सकते हो एंटर तो इसका मतलब यहाँ हमारे long जाने का कोई reason नहीं है तो अब हमने को जाना है इसमें short तो हमने बनाया एक support level support level का break हुआ तो हमको मिल गई तीसरी confirmation मिल गई कि हमारा support region हाँ एक strong candle के साथ break हो चुका है और fourth confirmation हमको इसमें क्य ने दी और हमको अच्छे से price action के साथ इसको mix किया तो हमारा एक बहुत अच्छी sell की call बनी है आप ज़रूरी नहीं आप intraday में जब निफ्टी बेंक ट्रेड कर रहे है किसी भी stock में भी same यही काम करेगा macd indicator आप अराम से छोटी छोटी trades लेकर इसको सीख सकते हो आप जिसे intraday में कर रहे हैं दो से टीन ट्रेड या वन तू मैं तो बोलता हूं वन तू टू ट्रेड आप डेली लो इसको अराम से दो बार use करो 10 के दस बजे के बाद आराम से यूज करो इसको दो ट्रेड आप अराम से लो उसके बाद आराम से laptop बंद करके आपना कोई और काम कर सकत हो तो ऐसे करके आप डेली अच्छा खासा profit बना सकते हैं MACD indicator की help से और देखे मैं आपको दो strategy बताई है और दो बार यह देखी मैं आपको दो बार back test करके दिखाया और proper काम किया है इसने तो एक बार मैं आपको और back test करके दिखाता हूं लेकिन उसके लिए हमारी video थोड़ आपको पता है RSI divergence की वीडियो मैंने बताई है RSI divergence बहुत help करता है जैसे की हमारा price चल रहा है एक जैसे की example के तौर पर मान लीजी divergence क्या होता है divergence ही जैसे मान लीजी price हमारा चल रहा है उपर की तरफ और हमारा MACD बता रहा है नीचे की तरफ तो इसका मतला हमारा bearish divergence पंचका इसका मतला bearish side हम ज्यादा enter हो सकते हैं तो अब हम चलते हैं divergence को अब divergence को हम अच्छे से back test करेंगे कि divergence कैसे use करते है तो divergence मैं आपको धूट के दिखाता हूं कि कहा पर हम कुई divergence देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर मिला है मुझे इस area पर सबसे important divergence तो आप यहाँ पर देख स इसी level पर trade कर रहा है लेकिन वहीं पर आप MECD को देखोगे मैं इस line से सुरू करूंगा यहाँ पर से आप MECD line को देखोगे तो यह थोड़ी सी bearish line बनी है इसका मतला हमको bearish divergence देखने को मिल रहा है मैं MECD indicator में और यह जैसे कि मैंने same आपको RSI में बताया था same यही है इसम MECD में एक bearish line बन रही है लेकिन हमको price देखने को मिल रहा है वो एक uptrend में ही है तो यहाँ पर काम कर सकता है हमारा MECD divergence तो यहाँ पर मैं इसको नीचे से भी आपको बना के दिखाऊंगा तो यहाँ पर से भी आप ध्यान से दिखोगे तो एक bullish line बन रही है इसका मतलब price त हमको बता रहा है कि हाँ यहाँ पर से bearish signal मिल रहा है तो हम इसमें कैसे entry करेंगे तो हम इसमें entry करेंगे सबसे important support पर है तो हम इसमें यह level मेरे को दिख रहा है कि important support level है तो यह वाला level हम कर रहा है इस दिन break हो रहा है इस दिन break हो रहा है तो हम इसमें कैसे enter करेंगे आपको ब मिला है लेकिन मैं आपको इसमें example तो आपको अच्छे से मिली जाएगा देखे यहां पर एक अच्छा खर आप le 확 डिया ट्राइंगल में ट्रेड हो रहा था प्राइज और इसमें बेर्ट हमावा देखने on brand нов हुआ यहां को से इस्ट को雷ज डा इसमें कि और पहले से इसमें डोंडके नहीं रखें तो मैं आपके सामने पीज्मे lux we też को मिल जाता है तो मेरे को सहर न ये यह यहां पर वी मुझे डाइबर से पहीं मिल के यहां पर तो अच्छा अच्छा प्राइस्या डिका रहा है लेकिन वहाँ पर हमारा यह देखें यहां बना है लेकिन यहाँ पर मैं work नहीं कर सकता क्योंकि day over हो गया था तो क्योंकि मैं इंट्राडे की strategy यूज करता हूं तो इंट्राडे में day over हो जाएगा तो यह किसी काम का नहीं है तो हम पूरा उसमें day में ही देखना पड़ेगा यहाँ पर price fall हो रहा है लेकिन हमारा msd fall हो तो इसका मतलब यहाँ पर डाइवर्जेंस नहीं बन रहा है तो ऐसे करके हम फाइंड करते हैं यहाँ पर मेरे को एक अच्छा डाइवर्जेंस देखने को मिला है अब मैं आपको दिखाता हूं तो यह देखें यहाँ पर हमार 36423 पर प्राइस है लेकिन आप थोड़ा 6512 लेकिन हम अगर MACD में देखेंगे तो MACD में देखें यहाँ पर जो प्राइस है वो है हमारी इस लेवल पर और इसका बतला हमको यहाँ पर देखने को मिलना है बहुत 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 देखने को मिली है यहाँ पर हमको हमारा अब ध्यात से देखोगे multiple confirmations मिलने वाली है यहाँ पर blue line ने उपर से नीचे को कट किया इसका बतलब को cell signal मिलना है यहाँ पर हमको एक और confirmation मिले कि एक various candle मिली बनी है resistance पर यहाँ पर हमको दूसरा confirmation यह है कि हाँ यहाँ पर हमको various signal मिल रहा है उसके बा मैं आपको draw करके दिखाता हूँ यहाँ support हमारा target रह सकता है देखे कितने आसानी से हमको एक trade मिल गई है MACD की बएसे divergence की बएसे इसमें देखने को मिल गई है तो बहुत अच्छा काम करता है MACD divergence भी लेकिन divergence के लिए अगर use करना है तो मैं इसको use करना prefer करता हूं RSI को लेकिन अगर मेरे को multiple confirmation चाहिए तो उसके लिए MACD से better indicator और कोई नहीं है जैसे कि आपको अभी बताया है आप वीडियो को थोड़ा पीछे जाके देख सकते हो मैं आपको बताया है कि देखे है MACD कितनी multiple confirmations के साथ trade मिलती है एक हमको overbought reason में देखने को मिलता है उसके बाद जैसे हम को support break होता है price में और हमको MACD bearish बताती है इसका मतलब MACD की line signal line को उपर से नीचे cut करती है तो हमको दूसरा signal मिलता है तीसरा signal हमको कम मिलता है तो हमारा zero का level जो की सबसे important support होता है वो break होता है तो हमको तीसरा signal मिलता है और उसके बाद हमारा इक bearish trend continue हो जाता है तो ऐसे करके ह करते हैं MACD में बहुत important indicator है इसके तीन uses जैसे गाना को पताती है पहला है overbought और over sole reason को पहचानना दूसरा use है इसका MACD और signal line का use जो कि हमको divergence बताता है MACD divergence का use करता है तो ऐसे करके हम multiple confirmations के साथ MACD की वैसे trait ले सकते हैं तो यही था इस वीडियो में वीडियो जादा लंबी मैं नहीं करूंगा अगर आपको कुछ topic भी topic हलका सा भी इसमें कोई भी query है MACD related तो मेरो comment से पूछ सकते हैं वो मैं 100% solve करूंगा आपक मैं नहीं चाहता कि आप इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी doubt में रहें तो हम इसे पूछ सकते हैं और आपको अगर फिर भी मेरे को comments का मैं reply नहीं दे बाता हूं तो हम इसे WhatsApp नंबर आपको आएगा WhatsApp नंबर है मुझे सीधे WhatsApp message कर सकते हैं तो यही था इस वीडियो में म कैसे होता है कैसे हम MACD इंडिकेटर यूज करते हैं और अगर आप आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like कर देना और comment से मुझे तान आपको क्या problem है और मेरे Instagram प्लस Telegram पेज को ज़रूर सब्स्राइब कर देना कॉकिमस में intraday प्लस टेडिंग के चार्ट सेर कर रहता हूं so thank you for watching